किसी के पीछे पीछे नहीं फिरा जाएगा, चाहे अपने मुकाम को कितना ही लेट करना।
Hello guys, welcome back another video, welcome to TechnicalSukkur. दोस्तों सबसे पहले आप जान लें कि इस वीडियो का जो मटेरियल है आपने कैसे डाउनलोड करना है। आपने आ जाना है गूगल पे, गूगल में आपने सर्च करना है, आपने यहाँ पे सर्च करना है जॉब क्यू ए डॉट कॉम, ठीक है, job Q A dot com search करेंगे। यहाँ पे मैं स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर आपको पहली लिंक देखने को मिलेगी जॉब क्यू ए डॉट कॉम वाली, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपने नीचे आ जाना है। ये देखें यहाँ पर आपको फोटो देखने को मिलेगा। अगर आपको फोटो यहाँ पे नहीं मिलता तो आपने नीचे आ जाना है, नीचे आपको ये फोटो मिल जाएगा। इस थंबनेल पे आपने बस क्लिक करना है। जैसे आप थंबनेल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक और पेज ओपन होगा, आपने बस नीचे आ जाना है। नीचे आपको मटेरियल या डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपने बस यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक करके आपने सबका सब मटेरियल आपने डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपने KineMaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ से आपने क्रिएट न्यू पे क्लिक करके एक नया प्रोजेक्ट बना लेना है। क्रिएट न्यू पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ से रेशो सेलेक्ट करना है, तो मैं सिक्सटीन बाय नाइन वाला रेशो सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी यहाँ से ओपन हो जाएगी। गैलरी में जाकर आपने एक बैकग्राउंड वीडियो सेलेक्ट करना है, तो मैं बैकग्राउंड वीडियो यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। बैकग्राउंड वीडियो को यहाँ पे ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, आगे का प्रोसेस आपने कंटिन्यू रखना है। तो मैंने बैकग्राउंड वीडियो यहाँ पे ऐड कर दी है। ऐड करने के बाद इस वीडियो को आपने जो है टाइमलाइन सेट करना है। जितना स्टेटस बनाना चाहते हैं उतना ही आपने इसकी टाइमलाइन को भी बढ़ा लेना। तो मैं 15 सेकंड पर आकर सीजर पे क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद ये सेकंड नंबर ऑप्शन सेलेक्ट करके trim to right of playhead आपने इस पर क्लिक करके आगे का जो फालतू पार्ट है वो कट कर लेना है। उसके बाद इसके ऑडियो पे क्लिक कर लेना है। ऑडियो पे क्लिक करके इसका जो ऑडियो है वो आप यहाँ से ऑफ कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपने फर्स्ट पोजीशन पे आ जाना है। फर्स्ट पोजीशन पे आने के बाद लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद आपने एक फोटो सेलेक्ट करना है, जो भी फोटो आप लगाना चाहते हैं, लेकिन उस फोटो का बैकग्राउंड आपने पहले रिमूव कर लेना है। रिमूव वी जी डॉट कॉम पे जाकर आपने इसका बैकग्राउंड रिमूव कर लेना है। अगर आपको नहीं पता तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप वहां पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपने इस फोटो को ऐड करके यहाँ पे ऐड कर लेना इस जगह पे, ठीक है। तो मैंने फोटो को यहाँ पे ऐड कर लिया है। फोटो को ऐड करने के बाद आपने इसकी टाइमलाइन को भी इंक्रीज कर लेना है। तो जितना स्टेटस है उतना ही मैंने इसकी जो है टाइमलाइन को भी बढ़ा दिया। उसके बाद फर्स्ट पोजीशन पे आ जाता हूँ। उसके बाद इसी, अ, फोटो पे अगेन क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर लेता हूँ। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे डुप्लीकेट पे क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है। उसके बाद इस डुप्लीकेट को आपने थोड़ा सा साइज में बढ़ा देना है अपने पहले वाले फोटो के हिसाब से। तो थ्री डॉट पे क्लिक करके सेंड टू बैक कर देना है। तो मैं इस डुप्लीकेट फोटो को सेंड टू बैक करके इसकी जो साइज है इसे बढ़ा लेता हूँ, तकरीबन अपने हिसाब से बना लेता हूँ, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, इसकी जो साइज़ है इसकी साइज़ में थोड़ा सा और भी इंक्रीज़ कर लेता हूँ ताकि ये देखने में काफ़ी, अ, बड़ा लगे। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे इसे ऐड करना है और फ्रंट वाले फोटो को थोड़ा सा आपने आगे मूव कर देना है।
तो आगे मूव करने के बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ पर ओके कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पहले नीचे चला जाता हूँ, ये ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन है, आपने बैकग्राउंड वाले फोटो पे क्लिक करके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। उसके बाद स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेना है ताकि जो थोड़ा सा फोटो डार्क नजर आए। तो उसके बाद आपने ओके कर लेना है। ओके करने के बाद आपने इसे यहाँ पे मैं ओके कर लेता हूँ। उसके बाद फर्स्ट पोजीशन पे आ जाना है और यहाँ पर आपने क्या करना है, लेयर पे क्लिक करना है। लेयर पे क्लिक करने के बाद आपने मीडिया पे चले जाना है। मीडिया पे जाने के बाद आपने यहाँ से एक वीडियो सेलेक्ट करनी है। तो मैं ये वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ, बल्ब वाली वीडियो। तो इस वीडियो को यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ। ठीक है, आपने ये मेरी वेबसाइट से जाकर वीडियो डाउनलोड कर लेनी है। तो मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया, तो ये मैंने ऐड की। ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, सबसे पहले इसके ऑडियो पे क्लिक करना है, क्योंकि हम Lyrics वीडियो लगाएंगे तो बाकी जितने भी ऑडियोज आपको देखने को मिल रहे हैं वो सब हमने ऑफ कर देने हैं। तो मैं यहाँ पे इसे बैक कर लेता हूँ। ऑडियो ऑफ करने के बाद नीचे आ जाता हूँ। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ एडजस्टमेंट का। ठीक है, तो मैं एडजस्टमेंट पे क्लिक कर लेता हूँ। एडजस्टमेंट पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आ जाना है। ये आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कंट्रास्ट का, इसे आपने बढ़ा देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे नीचे आपने बैक कर लेना है। बैक करने के बाद नीचे आ जाना है। नीचे आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने ब्लेंडिंग पे क्लिक कर लेना है। ब्लेंडिंग पे क्लिक करने के बाद आपने स्क्रीन कर देना है, तो मैं इसे स्क्रीन कर देता हूँ। स्क्रीन करने के बाद अब आपने क्या करना है, थोड़ा सा इसे आपने ड्रैग करके इस साइड में ऐड करके इसकी जो साइज़ है इसे आपने थोड़ा सा बढ़ा देना है। ठीक है, मैं इसकी साइज़ को इतना सा बढ़ा लेता हूँ इस तरीके से। ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने यहाँ पे ओके कर लेना है। ओके करने के बाद आपने क्या करना है, थोड़ा सा आगे आ जाना है। आगे आने के बाद आपने क्या करना है, इसे चेकआउट कर लेना है। उसके बाद लेयर पे क्लिक करना है, फर्स्ट पोजीशन पे आकर, और यहाँ पे मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करके अपनी गैलरी में जाकर आपने क्या करना है, एक ब्लैक स्क्रीन Lyrics वीडियो यहाँ पे ऐड कर लेनी है। ठीक है, ब्लैक स्क्रीन वीडियो ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, इस वीडियो को थोड़ा सा चेकआउट करना है। कुछ इस तरीके से Lyrics आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपने नीचे आ जाना है, क्रॉपिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आपने क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पर आपने इसका जो मास्क वाला ऑप्शन है इसे आपने इनेबल कर देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसकी फीदर को फुल कर देना है 50% तक। उसके बाद ओके कर लेना है। ठीक है, ओके करने के बाद या फिर बैक कर लेना है। बैक करने के बाद नीचे आ जाना है, नीचे आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिलेगा। सो आपने चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे और इसे अभी आपने स्क्रीन कर देना है ताकि इसका जो ब्लैक पार्ट है वो यहाँ से खत्म हो जाए। ठीक है, तो मैं स्क्रीन पे क्लिक कर लेता हूँ। स्क्रीन पे क्लिक करने के बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ पर अपने इस Lyrics को यहाँ पे ऐड करना है जहां पर आपको अच्छा लगे। ठीक है, मैं यहाँ पे नीचे ऐड कर देता हूँ। ठीक है, इस जगह पे। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे ओके कर लेना है। तो मैं यहाँ पे ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद यहाँ पर आपने आगे का जो प्रोसेस है वो क्या करना है, आपने यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन पे आ जाना है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा प्ले करके देख रहा हूँ कि कुछ इस तरीके से आपको ये वीडियो देखने को मिल रही है। ठीक है, सो गाइज उसके बाद फर्स्ट पोजीशन पे आ जाना है, लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है। तो मैं लेयर पे क्लिक कर लेता हूँ, मीडिया पे क्लिक कर लेता हूँ। मीडिया पे क्लिक करने के बाद अपनी गैलरी में जाकर आपने बॉर्डर पीएनजी ऐड करनी है। तो इस पीएनजी को मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। पीएनजी को ऐड करने के बाद आपने इसे फुल स्क्रीन में कर देना है ताकि ये जो है बॉर्डर्स में आपको अच्छे अच्छे तरीके से देखने को मिले। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद इसे आपने इसका जो ब्लैक पार्ट है वो ख़त्म कर लेना है। उसके लिए आपने पहले इसका जो टाइमलाइन है सेट कर लेना है। तो मैं इसका टाइमलाइन बढ़ा देता हूँ जितना स्टेटस है। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आ जाता हूँ। यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन पे अगेन क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपने आ जाना है नीचे स्क्रीन पे। स्क्रीन पे आने के बाद आपने इसका जो ब्लैक पार्ट है वो यहाँ से रिमूव कर देना है। उसके बाद आपने ओके कर लेना है। ओके करने के बाद वीडियो रेडी हो चुकी है जो आपको इस तरीके से देखने को मिल रही है। सो गाइज वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।